दोस्तों, IND ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है। आप लोगों से इतने दिनों से ना जुड़ पाने का कारण कुछ पर्सनल इश्यूज़ और कुछ टेक्निकल इश्यूज़ का आ जाना था, लेकिन अब उन सभी प्रॉब्लम्स को दूर कर दिया गया है और आज से करंट के साथ-साथ सब्जेक्ट की भी वीडियो को शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन आप लोगों से एक रिक्वेस्ट भी है कि वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए और उस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मैं ये पिछले कुछ दिन से वीडियो में देख रहा हूँ कि कुछ वीडियो में व्यूज़ तो आ रहे हैं लेकिन उन पर कोई कमेंट नहीं दे रहा है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं अगस्त माह के करंट अफेयर को और 1 और 2 अगस्त के करंट अफेयर को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश बावनवें आसियान विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी करेगा? ऑप्शन है, option A Thailand, Singapore, Vietnam, इनमें से कोई नहीं। तो अभी हाल ही में बावनवें आसियान विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित की जा रही है। ठीक है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए बैंकॉक। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हो, 31 जुलाई 2019 बैंकॉक थाईलैंड में इसका आयोजन किया गया। आसियान के बारे में आपको बता दें, इसका फुल फॉर्म है association of South East Asian nation member. इसकी स्थापना 1967 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर जकार्ता में है और इसमें वर्तमान में 10 देश हैं। 10 देश कौन-कौन से हैं? Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। और ये जो बैठक थी ये विदेश मंत्रियों की बैठक थी। तो भारत के विदेश मंत्री कौन थे? एस जयशंकर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए थाईलैंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अभी हाल ही में किसे नए वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है अर्जुन शर्मा, अनुज शर्मा, राजीव कुमार, पी के पुरवार या इनमें से कोई नहीं। तो अभी हाल ही में राजीव कुमार को नए वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया। इमेज में आप देख रहे हो यही है राजीव कुमार, जिन्हें वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में किस शहर में अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर शुरू किया गया है? ऑप्शन है कोलकाता, नई दिल्ली, पुणे या गोवा। तो अभी हाल ही में नई दिल्ली में अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर की शुरुआत की गई है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ई गवर्नेंस 2019 पर बाईसवां राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन है मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा या असम। तो उत्तर पूर्वी क्षेत्र आप देख रहे हो, मैंने एग्जाम्पल उत्तर पूर्वी क्षेत्रों के लिए हैं। तो यानी ये पहली बार ऐसा होगा कि ई गवर्नेंस पर जो राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित होगा वो उत्तर पूर्वी क्षेत्र में होगा। तो इसका सही आंसर है मेघालय, जिसकी राजधानी शिलोंग में इस बार ई गवर्नेंस 2019 का बाईसवां राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि ऑस्ट्रेलिया की कौन सी खिलाड़ी जिसने 2020 इंटरनेशनल में 1000 रन के साथ साथ 100 विकेट भी लिए हैं, तो 1000 रन भी इसने बनाए हैं और 100 विकेट भी लिए हैं। ऑप्शन देखते हैं, Ellyse Perry, Alyssa Healy, Alice Villani या इनमें से कोई नहीं। अब मैंने ऑप्शन आपको एक से दिए हैं कि पेपर में कहीं आपको कंफ्यूजन ना हो। इसका आंसर है ऑप्शन ए, एलिस पेली पेरी। यह है इमेज में एलिस पेरी, जिन्होंने अभी हाल ही में 2020 फॉर्मेट में 1000 रन के साथ साथ ये ऑलराउंडर हैं ऑस्ट्रेलिया की, 100 विकेट भी लिए हैं। इसका सही आंसर है ऑप्शन है एलिस पेरी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रपति किन तीन देशों की यात्रा पर गए हैं? अभी हाल ही में राष्ट्रपति अफ्रीकी तीन देशों, पश्चिमी अफ्रीकी देशों की यात्रा पर गए हुए थे, बेनिन, गाम्बिया और गिनी। इन तीनों देशों की यात्राओं पर अभी राष्ट्रपति गए हैं। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद तीन पश्चिमी अफ्रीकी देशों की यात्रा पर गए हुए हैं। तीन अफ्रीकी जो पश्चिमी अफ्रीकी देश हैं, बेनिन, गाम्बिया और गिनी। ये यात्रा उनकी 28 जुलाई से लेके 3 अगस्त तक थी। तो सबसे पहले वो बेनिन गए, सबसे पहले कहाँ गए? बेनिन, उसके बाद गाम्बिया गए और अब कहाँ जाएंगे? गिनी। ठीक है, आपको बता दें यह पहली बार है जब भारत के राष्ट्रपति इन तीन पश्चिमी अफ्रीकी देशों का दौरा करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मोबाइल लाइब्रेरी बसों का शुभारंभ कहाँ किया गया है? तो अभी हाल ही में मोबाइल लाइब्रेरी बसों का शुभारंभ किया गया है कहाँ पे? ऑप्शन है मुंबई, नई दिल्ली, गोवा या तमिलनाडु। तो अभी हाल ही में नई दिल्ली में संस्कृत और पर्यटन राज्य मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल के द्वारा मोबाइल लाइब्रेरी बसों का शुभारंभ किया गया है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन है कि एनसीबी, एनसीबी का फुल फॉर्म क्या है? नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है राकेश अस्थाना, राजीव कुमार, एन के पाटिल या इनमें से कोई नहीं। तो अभी हाल ही में राकेश अस्थाना, किसको? राकेश अस्थाना को एनसीबी के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। इमेज में आप देख पा रहे हो यही है राकेश अस्थाना। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए राकेश अस्थाना। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस पेमेंट बैंक को लघु वित्त बैंक में परिवर्तित किया गया है? तो बात हो रही है पेमेंट बैंक की। तो भारत में चार पेमेंट बैंक हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, और लघु वित्त बैंक में अभी किसको कन्वर्ट किया गया है? ऑप्शन देखते हैं, Airtel payment bank, Paytm payment bank, Indian post payment bank या इनमें से कोई नहीं। तो अभी हाल ही में आपको बता दें, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक को लघु वित्त बैंक के रूप में परिवर्तित किया गया है। आईपीपी के बारे में अगर हम आपको इन्फॉर्मेशन दें, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना 1 सितंबर 2018 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और वर्तमान में इसके एमडी और सीईओ सुरेश सेठी हैं। और इसका स्लोगन अगर देख रहे हो, आपका बैंक आपके द्वार, ये जरूर याद रखना, कोई भी बैंकिंग एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इसका सही आंसर है option C, Indian post payment bank. अगला क्वेश्चन देखते हैं, आईसीसी की विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में कुल कितनी टीमें शामिल होंगी? तो अभी ये क्वेश्चन क्यों चर्चा में है, क्योंकि अभी आपको पता है कि अभी कुछ पिछले करंट में आपने देखा था कि जिम्बाब्वे को आईसीसी की टेस्ट चैंपियनशिप से हटा दिया गया था, उसको मतलब उसकी आधिकारिकता से हटा दिया गया था। तो ऑप्शन है एट, नाइन, टेन या ट्वेल्व। तो इसका सही आंसर है नाइन टीमें हैं जो विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में भाग लेंगी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी नाइन। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में कौन भारत की शीर्ष दूरसंचार कंपनी डेटाबेस के अनुसार बन गई है? यानी बात हो रही है डेटाबेस के अनुसार कि मतलब कि डेटा इनका सबसे ज़्यादा किस कंपनी का हो गया है। ऑप्शन है Vodafone Idea, option B Airtel, Reliance Jio या इनमें से कोई नहीं। तो अभी हाल ही में रिलायंस जियो ने वोडाफोन आइडिया के डेटाबेस को क्रॉस करते हुए दूरसंचार कंपनी में सबसे शीर्ष कंपनी बन गई है उस रिलायंस जियो। ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी रिलायंस जियो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत ने निम्न में से किस देश के साथ R twenty seven R twenty seven air to air मिसाइलों के लिए किस देश के साथ समझौता किया? ये दो बार लिख गया है। तो इसका ऑप्शन है जापान, अमेरिका, रूस या फ्रांस। तो अभी हाल ही में भारत ने रूस के साथ R twenty seven air to air missile के साथ समझौता किया है। ये समझौता पंद्रह सौ करोड़ का है। ये देखिए लिखा हुआ है कि विजुअल रेंज वॉरफायर में अपनी क्षमताओं को बढ़ाते हुए भारत ने रूस से R twenty seven air to air मिसाइलों के लिए पंद्रह सौ करोड़ रुपए के समझौते किए हैं। इस आर ट्वेंटी सेवन मिसाइल को सुखोई तीस एम के आई लड़ाकू विमान से सुसज्जित किया जाएगा। तो ये था हमारा आज का करंट वीडियो। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और दोस्तों इसी तरह के कंटेंट को पढ़ने के लिए IND ACADEMY के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और IND ACADEMY के टेलीग्राम ग्रुप से और व्हाट्सएप ग्रुप से के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। Thank you for watching, have a good day.